भाई और बहनों, सपा हो, बसपा हो, कांग्रेस हो, सत्ता के लिए सिद्धांतों को कैसे पांव तले रौंदा जाता है, उसके ये सबसे बड़े नमूने हैं, सबसे बड़े उदाहरण हैं। सपा, बसपा और कांग्रेस, इन तीनों को वोट बैंक के गुणा गणित के ऐसी बुरी लत लगी है कि वो इंसान को भी एकमात्र उस गिनती और वोट का पताका समझते हैं। जैसे पैसे एक खाते से दूसरे खाते में ट्रांसफर होते हैं, ये इंसान को भी एक कॉन्ट्रैक्टर की तरह, मेरे पास पचास है, इस बार तुम ले जाओ, बदले में मुझे ये दे देना। मेरे पास दो सौ लोगों की बिरादरी है, इस बार तुम ले जाओ, मुझे बदले में ये देना। ये समाजों का, जातियों का, समूहों का खरीद बिक्री कर रहे हैं भाइयों। क्या हमारे देश का नागरिक इस प्रकार से कोई हमारे सौदे करें, ये हमें मंजूर है क्या? ऐसे नेता हमको मंजूर है क्या? ऐसे दल हमको मंजूर है क्या? इस बार लोगों का जमीर जग चुका है और जनता ने तय किया है कि नेता अपनी खातिर ये खरीद बेच की बिक्री चला रहे हैं, एक दूसरे को तुम मुझे दे दो, मैं तुम्हें मैं दे दूं, चलता है। अब हम ये नहीं देंगे, हम जो भी करेंगे देश के लिए करेंगे। और भाइयों बहनों, इनको आदत हो गई है, इसलिए ये डंके की चोट पर वोट ट्रांसफर करने के वादा करते हैं, दावा करते हैं। अरे महामिलावटियों, इंसान और रुपयों में बहुत बड़ा फर्क होता है। और मेरे देश का, मेरे उत्तर प्रदेश का हर नागरिक वो गरीब हो सकता है, लेकिन वो कभी बिकाऊ नहीं हो सकता है। आप लोग बिकाऊ ठेकेदार हो।
साथियों, ये लोग भूल रहे हैं कि मेरे उत्तर प्रदेश के साथी, मेरे यहां के वोटर किसी दल के बदलने से नहीं बदलते। नीति और नियत के आधार पर उत्तर प्रदेश के लोग अपना मन बनाते हैं और यही कारण है कि महामिलावटी लोगों के बंधन की गांठ अब ढीली पड़ चुकी है। साथियों, अभी जो पहले पहले आप पहले आप लखनवी मिजाज से बातें करते थे, वो चार चरण के बाद एक दूसरे का गला काटने के खेल खेल रहे हैं। और 23 मई को जब चुनाव का नतीजा आएगा, शाम को कहने लगेंगे, जो पहले आप पहले आप कह रहे हैं ना, 23 मई को देख लेना, वो कहेंगे आप कौन, आप कौन, आपने ऐसा किया, आपने ऐसा किया, उधर ऐसा किया, इधर ऐसा किया, मैं देख लूंगा। देखना, 23 मई को नई लड़ाई शुरू होने वाली है।